Namaskar Doston, Nityasadhana में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कि हनुमान चालीसा पढ़ने से हमें क्या फ़ायदे हैं। दोस्तों, ये तो आप जानते ही होंगे कि देवी देवता की पूजा करना आवश्यक है। अगर हम पूजा पाठ नहीं करें तो हमारा जीवन व्यर्थ है। कहा जाता है कि जिस तरह बिना पढ़ा लिखा व्यक्ति पशु के समान होता है, उसी तरह हम मनुष्य का जीवन पाकर अगर पूजा पाठ, धर्म अधर्म का हमें ज्ञान ही न हो तो हमारा मनुष्य योनि में जन्म लेना बेकार है। तो दोस्तों, हनुमान चालीसा पढ़ने से हमारे हर प्रकार के कष्ट दूर होते हैं। शास्त्र में बताया गया है कि हनुमान जी के कृपा से ही तुलसीदास को भगवान श्री रामचंद्र जी के दर्शन हुए थे और तुलसीदास ने हनुमान जी से प्रसन्न होकर हनुमान चालीसा लिखी थी। और शिवाजी के गुरु सामर्थ रामदास जी को भी कहा जाता है कि उनको भी श्री रामचंद्र जी के दर्शन हुए थे। तो दोस्तों, और हनुमान जी को यह भी कहा जाता है कि जहाँ पर राम कथा होता है वहाँ हनुमान जी किसी न किसी रूप में मौजूद होते हैं। हनुमान जी इस युग में साक्षात देवता हैं और बहुत जल्द प्रसन्न होने वाले देवता हैं। हनुमान जी को श्री रामचंद्र जी और माता सीता के द्वारा अमरता का वरदान प्राप्त था। दोस्तों, हनुमान चालीसा पढ़ने से हमें बुरी आत्मा, भूत प्रेत का नाश होता है और हमें उनसे मुक्ति मिलती है। हनुमान चालीसा में कहा गया है कि भूत प्रेत निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे। तो दोस्तों, भूत प्रेत और किसी भी प्रकार की बाधा हमारे निकट नहीं आती है अगर हम हनुमान जी का स्मरण भी कर लें तब। हनुमान चालीसा पढ़ने से हमारा आत्मविश्वास बढ़ता है, हमारी बुद्धि एकाग्र होती है और पढ़ने और पढ़, पढ़ने में हमारा मन लगता है, हर प्रकार के कलेश से छुटकारा मिलता है। और एक बात और बता दें कि दोस्तों, हनुमान भक्त को या हनुमान चालीसा पढ़ने वाले व्यक्ति के ऊपर शनि की अढ़ैया या शनि की साढ़े साती से भी मुक्ति मिलती है। इसलिए दोस्तों, हमें हनुमान चालीसा का पाठ अवश्य करना चाहिए। अगर आप भयंकर रोग से पीड़ित हैं, आप ठीक नहीं हो रहे हैं, तो हनुमान चालीसा के इस मंत्र का जाप अवश्य करें। संकट से हनुमान छुड़ावें, मन क्रम वचन ध्यान जो लावें। दोस्तों, हनुमान चालीसा के इस पंक्ति में कहा गया है कि हमारे ऊपर किसी भी प्रकार का संकट आए, अगर हम हनुमान जी का स्मरण कर लें तो उस संकट से हमें मुक्ति मिलेगी कि हमें एहसास ही नहीं होगा कि किस प्रकार से संकट कब आया और चला गया। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।